क्या आप अपने दिन की शुरुवात थाइरट की टेबलेट से करते हैं? तो आज की ये वीडियो आपके लिए हैं! आज कल के बिजी शेड्यूल और अनहेल्दी लाइफस्टाइल की वज़़े से थाइरट पेशेंट्स बढ़ रहे हैं! बहुत सारे लोग अपने दिन की शुरुवात थाइरट की गोली से करते हैं! इसका कारण क्या है? और सबसे इंपोर्टन्ट क्वेस्टिन, क्या थाइरट के चलते हम वेट रेड्यूस कर सकते हैं? नाचुरल तरीके से देखे तो इसका एक ही सुलूशन है! मिन्टेनिंग हेल्दी लाइफस्टाइल लाइफस्टाइल में क्या क्या आता है? स्ट्रेस, स्लीप, एक्सरसाइस, वॉक और वाटर का इंटेक जो थाइरट टेबलेट आप सुबह खाते हो आपके थाइरट को तो वो ट्रेट कर रहा है बट आपकी बोडी से वाइटमिन और मिनरल की अब्सॉप्शन नहीं होने दे रहा थाइरट का में रीजन होता है कॉर्टिसोल हर्मॉन जो हमारा स्ट्रेस हर्मॉन भी है और रोज की छोटी मुटी जो स्ट्रेस है ये थाइरेट का कारण नहीं है कोई भी इस चीज को लेके जब हम prolonged stress लंबी दे तक उसी चीज को stress करते रहते हैं वो है इसका main quorum और ये stress cortisol hormone को बढ़ाता है और thyroxine hormone को कम करता है कई बार thyroid की वज़े से आपके cholesterol levels भी high आते हैं सो आपको पहले अपने thyroid levels को चेक करना है cholesterol की medicine स्टार्ट करने से पहले क्यूंकि ये thyroid की वज़े से ही कई बार high आ रहे होते हैं अब thyroid में क्या खाएं क्या ना खाएं उसकी बात करते हैं cauliflower, cabbage, broccoli ये जो crucifer family है और soya products आपको नहीं लेने है बट अगर आप गोबी, पताकोबी या broccoli को cook करके, steam करके या saute करके लेते हैं तो कोई problem नहीं है soya products की बात करें तो yes, इन्हें avoid करना चाहिए बट ये भी कभी कभी जैसे 15 दिन में एक बार या महीने में 2-3 बार moderation में लिये जाएं तो भी कोई problem नहीं है बट refined oil जिनमें soya bean oil, corn oil ये बिल्कुल भी use नहीं करने हैं आपको coconut oil, olive oil या mustard oil ही use करना है ये तो हो गई avoid list अब देखते हैं कि क्या खाना चाहिए include nuts and seeds क्योंकि इन में पाया जाता है selenium जो कि thyroid के functioning में help करता है pineapple में जो antioxidant properties हैं वो भी thyroid में काफी helpful होते हैं तो इसे भी अपनी diet में शामिल कर सकते हैं पालक जो कि एक super food माना जाता है इसे भी आप अपनी diet में जरूर शामिल करें आप इसकी रोटी बना सकते हो, सबजी बना सकते हो, सूप बना सकते हो, जूज बना सकते हो, स्मूदी बना सकते हो या इसको आप simple अपनी salad में शामिल कर सकते हो मुंगाल, टमाटर, आलू, अंडे, पनीर, मश्रूम्स ये सब भी thyroid patient को अपने diet में include करना चाहिए आप coriander seeds यानि की धनिय का पानी भी अपने diet में जरूर शामिल करे या आप धनिय की चटनी भी बना के ले सकते हो ये बहुत effective remedy है thyroid के लिए thyroid ऐसा नहीं है कि reverse नहीं हो सकता अगर आप अपने lifestyle को ठीक करेंगे, exercise करेंगे, अच्छी नीन लेंगे क्योंकि जब हम सोते हैं तो हमारी body repair mode में जाती है इस सबसे आपकी body detoxify होगी और आपको गोली की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे like और share करना ना भूले और अगर आप thyroid के लिए customized diet plan लेना चाहते हैं तो you can contact me at 814-6060-791 stay fit, healthy and happy